आज हम ऐसी सब्जी की बात करने वाले हैं जो गुणों से भरपूर है। महिलाओं के लिए तो ये वरदान है। इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टी होती है और सिंबल की पत्तियों से लेके छाल, उसके फूल, जड़ें सभी बहुत फ़ायदा पहुंचाती हैं जब हम इसका सेवन करते हैं सही रूप में, सही मात्रा में और सही तरीके से। कहने वाले यहाँ तक कहते हैं कि इसे साइलेंट डॉक्टर भी कहा जाता है। इतने फ़ायदों से भरपूर आज हम इस simbal ki sabji बनाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ देखिए मैंने ले लिए हैं आधा किलो सिंबल और ये बंद सिंबल हैं। जब ये थोड़े बड़े हो जाते हैं तो इनमें से फूल निकलने लगता है और ये फट जाते हैं। तो यहाँ पे ये छोटे सिंबल हैं जिसलिए ये बंद हैं। तो चलिए सबसे पहले हम इनको काट लेते हैं। तो हेलो दोस्तों, welcome to food junction by neha। और यहाँ देखिए मैंने इस सिंबल को कट कर लिया है और इसके अंदर निकला है ये फूल। तो बहुत ही आसानी से हम इस फूल को अलग कर सकते हैं और इस तरीके से ये सिंबल और फूल अलग-अलग हो जाएंगे। तो इस फूल को आप सुखा भी सकते हैं। और देखिए इस फूल में एंटी एजिंग क्षमता होती है जो त्वचा पर आई हुई झुर्रियों को कम करती हैं और बहुत सारी इसके बेनिफिट्स मैंने आपके साथ शेयर करे हैं, तो आप इसे ध्यान से पढ़िएगा और पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले हम इन सिंबल्स को कट कर लेते हैं और इनके फूल को अलग कर लेते हैं। तो देखिए अब इनको मैं बीच में से भी कट लगा दूंगी ताकि जब मैं इन्हें भूनूं तो ये आसानी से भून सकें। तो फ्रेंड्स, हमारे यहाँ इन्हें सिंबल बोला जाता है, पर आपके यहाँ इस सब्जी को किस नाम से बोला जाता है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ देखिए सभी सिंबल कट हो गए हैं और अब हम इसमें उबाल लगा लेंगे। तो यहाँ कुकर में मैंने सिंबल को डाल दिया है, इसमें ऐड कर लिया है बिल्कुल आधी कटोरी पानी और अब इसे तीन से चार सीटी आने तक उबाल लेंगे। अगर आपको थोड़े खिले खिले simbal ki sabji बनानी है तो आप इसमें दो ही सीटी लगाइएगा, पर यहाँ मैंने इनमें चार सीटी लगाई हैं क्योंकि मैं इन्हें थोड़ा दबा हुआ बनाऊंगी। हाथ से प्रेस करने पर आप देख पा रहे होंगे ये बहुत ही आसानी से दब पा रहा है। तो चलिए इसको कर लेते हैं साइड और गैस पर रख लेते हैं एक पैन। सबसे पहले इसमें ऐड कर लेते हैं सरसों का तेल। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ, आप इसकी जगह कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं जो भी आपके घर में खाया जाता हो। और अब बिल्कुल बेसिक से मसालों से हम इस सब्जी को बनाकर तैयार करेंगे। तो सबसे पहले थोड़ी सी हींग, अजवाइन और जीरा ऐड कर लिया है, इसको भून लेते हैं। ये सब्जी अगर किसी के कमर में दर्द है, पैर में दर्द है तो उसको बहुत ही फ़ायदा पहुंचाती है। इन सिंबल्स में भरपूर मात्रा में पोषण तत्व पाए जाते हैं, तो सीज़न की इस सब्जी को आप अपने खाने में ज़रूर शामिल करिए। बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार ये सब्जी बनकर तैयार होती है। तो यहाँ देखिए मैंने हरी मिर्च का यूज़ करा है क्योंकि हम लाल मिर्च थोड़ी सी ही डालेंगे और ये सब्जी चटपटी सी बहुत स्वादिष्ट लगती है। अब इसमें ऐड कर लेते हैं सिंबल जिनको हमने उबाल लिया था।
दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन के बटन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए अब इसमें ऐड कर लेते हैं मसाले। तो यहाँ पे देखिए मैंने धनिया पाउडर, लाल मिर्च, हल्दी, नमक और खटाई को ऐड करा है। नमक हम स्वाद अनुसार डालेंगे। और दोस्तों ये सिंबल्स जो होते हैं ये थोड़े से बकबके से होते हैं, मतलब इनमें एक बक्सापन होता है, तो उसको कम करने के लिए हम यहाँ पे खटाई का यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच खटाई डाल रही हूँ ताकि ये सिंबल खाने में थोड़े से खट्टे और चटपटे लगें। आप इनको अचार की तरह खाइए, ये सिंबल बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप इस सब्जी को ट्रैवलिंग में भी ले जा सकते हैं, पराठे पूरी के साथ तो ये बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो देखिए इन्हें हम अच्छे से भून लेंगे और अगर आप हरी मिर्च नहीं खाते तो आप इसे मत ऐड करिएगा, सिर्फ लाल मिर्च डालकर भी इन्हें बना सकते हैं। मैं इनकी ड्राई वेज बना रही हूँ इसलिए मैंने पानी का यूज़ नहीं करा है, पर अगर आपको इन्हें थोड़ा पानी वाला बनाना है तो आप इसमें बिल्कुल आधा कटोरी पानी डाल लीजिए और इसको वापस से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहती हूँ, बहुत सी जगह इस सब्जी को खिला खिला खाना पसंद करते हैं, मतलब ज़्यादा दबा हुआ नहीं होना चाहिए। तो अभी इसके साबुत पीसेस हैं और ये खिले खिले लग रहे हैं, मतलब हर पीस अलग हो रहा है, पर मैं इसको थोड़ा सा प्रेस कर दूंगी क्योंकि मुझे थोड़े दबे हुए अच्छे लगते हैं, तो मैं इन्हीं तरीके से इसे बनाती हूँ। तो आप जिस भी तरीके से आपके यहाँ इस सब्जी को खाया जाए आप उस तरीके से बना सकते हैं इन सिंबल की सब्जियों को। तो औषधि गुणों से भरपूर इस सब्जी को आप भी ज़रूर ट्राई करें और वैसे भी सीज़न की सब्जियां तो हमें ज़रूर अपनी डाइट में शामिल करनी चाहिए। चलिए इसको गार्निश कर लेते हैं थोड़े से हरे धनिए के साथ और इसे वापस से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए कितनी टेम्पटिंग लग रही है ये ड्राई वेज simbal ki sabji. तो आप भी इस सब्जी को ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये simbal ki sabji कैसी लगी। इन सिंबलों को हम किसी भी रूप में खाएं, हर तरीके से ये हमारी बॉडी में फ़ायदा ही पहुंचाते हैं। ऊपर से चलिए थोड़ा सा धनिया और डाल लेते हैं और तैयार है हमारी बहुत ही स्वादिष्ट औषधीय गुणों से भरपूर ये सिंबल की ड्राई वेज रेसिपी। और मुझे यकीन है जब आप एक बार इस तरीके से simbal ki sabji बनाकर खाएंगे तो आप इसको बहुत ही पसंद करेंगे और सभी को ये चटपटी मसालेदार सब्जी बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, आप लोग मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं with the same ID food junction by neha। और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये सब्जी कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक बहुत ही मज़ेदार और स्वादिष्ट सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you for watching. और यहाँ पे देखिए मैंने बहुत सारी बेनिफिट्स शेयर करे हैं आपके साथ सिंबल के, तो आप इन्हें ज़रूर पढ़िएगा। Bye bye and take care.